नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की सोमप्राज टेबलेट का उपयोक किन कंडिशन्स में किया जाता है सोमप्राज टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सोमप्राज टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं सोमप्राज टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करती है सोमप्राज टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर सोमप्राज टैबलेट का उप्योग किया जाता है सोमप्राज टेबलेट को डॉक्तर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़़ से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर सोमक्राज tablet को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है। ज्यादातर अंटिबायोतिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटिबायोतिक दवाओं की वजह से ये side effects ना हो। इसलिए आपका डॉक्तर सोमक्राज टेबलेट को एंटिबायोतिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा सोमक्राज टेबलेट का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और जोलिंगर-ellison syndrome को treat करने के लिए भी किया जाता है। जोलिंगर-ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उतपादन बहुत अधिक होता है। सोमक्राज एक brand name है। सोमक्राज टेबलेट के अंदर salt composition इसो में प्राजोल होता है। सोमक्राज टेबलेट 20 mg वर 40 mg की strength में available है। अब हम discuss करेंगे की सोमक्राज टेबलेट को कैसे लेना recommended होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर शुरुआत में सोमक्राज 20 mg टेबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं। लेकिन बाद में जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर सोमक्राज 40 mg टेबलेट को भी दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला दे सकते हैं। सोमक्राज टेबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि सोमक्राज टेबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सोमक्राज टेबलेट की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में सोमक्राज टेबलेट की वज़से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध, पेट से गैस निकलना, मुं में सूखापन, सिरदर्ध, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा सोमपराज टैबलेट की वज़े से कुछ व्यक्तियों में कप्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक सोमपराज टैबलेट का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक सोमपराज टैबलेट को लेने से शरीर में वितामिन C, वितामिन B, 12, कैलशियम, आइरन और मेगनीशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना सोमप्राज टैबलेट को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार सोमप्राज टैबलेट को लेने से ऑस्कियोप्रोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। सोमप्राज टैबलेट की वज़़ से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है। जब सोमप्राज टैबलेट का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से सोमप्राज टैबलेट को ले रहे हैं। तो आपको कैल्शियम और विटामिन दी के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके। या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन दी के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धुप में बैठना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं सोमप्राज टैबलेट को ले सकती है या नहीं। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सोमप्राज टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सोमप्राज टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सोमप्राज टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सोमप्राज टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं